हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर डॉक्टर ज्योति। मेरे YouTube channel Pandey's dental clinic में आपका स्वागत है। आज का मेरा ये जो वीडियो है वो एक मोटिवेशनल वीडियो है जो कैंसर पेशेंट के लिए है। अगर कभी भी आपको कैंसर हो जाता है, आप पहले से पान गुटखा तंबाकू ऐसा कुछ भी सेवन कर रहे हैं और वो डायग्नोस हो गया है कि अब आपको कैंसर है, तो आप इससे बिल्कुल भी मत घबराइए। मैं आपके लिए ये एक वीडियो लाई हूँ जिसमें साक्षात एक पेशेंट मेरे सामने बैठे हुए हैं जो अपनी स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे। आइए मैं उनसे आपको बात कराती हूँ। सबसे पहले मैं उनसे ये जानना चाहती हूँ कि आपको जब ये पता चला कि आपको कैंसर हुआ था तो आपके घर का माहौल कैसा था और क्या हुआ था आपके ऊपर?
कैंसर होने के बाद मेरे को जब घर में जानकारी हुआ कि मुझे कैंसर हुई है तो मैं अपने परिवार को बताया कि मुझे कैंसर हो गया है। तो मैं तो टूट गया था तो मेरे परिवार जो है वो मुझे हिम्मत दी कि नहीं, आपको घबराना नहीं है, आप इत्मीनान रहिए, आप जाके दिखवाइए। तो मैं अपना चेकअप करवाया और चेकअप करवाने के बाद मैं आज स्वस्थ हूँ। मैं उस समय अपना इलाज करवाया था मित्रों की जब मेरी संपूर्ण लॉकडाउन में, जब पूरी लॉकडाउन लगी थी, मैं एक दिन के लिए ड्राइवर लेके रायपुर जाता था। उसके बाद उसको मैं एक महीने का पैसा देता था क्योंकि क्वारंटाइन हो जाना पड़ता था। तो उस समय अगर मैं लड़ा और लड़ के बचा, जिस समय कोरोना काल था कि लोग सुन के कि मुझे कोरोना हो गया है, ये सुन के दुनिया से चले गए, लेकिन मैं कभी अपना हिम्मत नहीं हारा। मित्रों, अगर कभी किसी को कैंसर हो तो आप डरे नहीं, आप कैंसर से लड़े, क्योंकि मैं साक्षात मैं कैंसर पेशेंट आदमी आज भी लड़ रहा हूँ, जी रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मैं अपने परिवार के लिए।
किस चीज़ की आदत थी जिसकी वजह से आपको कैंसर हो गया? क्या आप पहले पान गुटखा वगैरह ज़्यादा खाते थे? कितने सालों से खाते थे? कितना मात्रा में खाते थे?
जी, मैं खैनी और गुटखा खाता था। ये जो कि मेरे परिजनों और मित्रों बोलते थे कि आप इसे ना खाएं, लेकिन क्या करें, उस समय खाते थे। हम सोचे थे कि कभी कैंसर होगा नहीं, अगर ये सोचे रहते तो नहीं खाते, लेकिन अगर जो खाता है उसे तो मतलब समझना चाहिए कि नहीं, इसे नहीं खानी चाहिए।
तो ये ऑपरेशन वगैरह हुआ था तो दर्द तो बहुत हुआ होगा, कंडीशन तो घर की काफ़ी ख़राब हुई होगी, पैसे भी बहुत खर्च हुए होंगे।
जी जी जी, पैसे तो मेरे मतलब लगभग मेरे अपने कमाए पूंजी, मतलब मैं अपने जो दस साल में लगभग करीब ग्यारह लाख साढ़े ग्यारह लाख रुपए कमाया था, जो मेरे सारे पैसे जो है उस समय लॉकडाउन की वजह से सरकारी हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट नहीं होने के कारण उस समय मेरा पूरा घर का पैसा चला गया था। और आज मैं फिर से खड़ा हुआ हूँ और भगवान और डॉक्टरों के आशीर्वाद से मैं आज पूरी लगन से और पूरी सच्ची और ईमानदारी से काम करके फिर वही मकाम पा रहा हूँ।
आपको अब अपनी आम ज़िंदगी जीने में कोई समस्या नहीं हो रही है, है ना?
जी, मेरे को पहले जो मैं जीता था उससे मेरे को आज जीने में ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि मेरे को एक सज्जन व्यक्ति बोला कि तुमको असली ज़िंदगी असली ज़िंदगी अब समझ में आएगी बेटा।
और वो सही बात बोला था, क्योंकि मेरे को जो कैंसर होने के बाद जो मेरे घर परिवार, मेरे बच्चे जो छोटे छोटे बच्चे थे, जब मैं ऑपरेशन करवाने गया तो मैं डॉक्टर से मिला, तो डॉक्टर को मैं यही बोला कि सर मुझे मेरे बच्चे ने प्रॉमिस किया है कि पापा आपको रिटर्न बैक आना है। तो मैं डॉक्टर को बोला कि सर मेरे बच्चे जो है मुझे बोले हैं कि रिटर्न बैक आना है, बस मेरे को।
आप एक बार मेरे जितने भी यूट्यूबर फ्रेंड्स हैं सबको एक बार आप बोल दीजिए कि प्लीज़ आप ये सब मत खाइए, क्योंकि ज़िंदगी बहुत ख़राब हो जाती है उस साइड देखकर।
खैनी, गुटखा, सिगरेट इसका सेवन बिल्कुल ना करें, इसे छोड़ दें, क्योंकि आप स्वस्थ रहेंगे जब ही आपका परिवार फलेगा फूलेगा आगे बढ़ेगा। यदि आप स्वस्थ नहीं रहेंगे तो आपका परिवार ना आगे बढ़ेगा, ना फूलेगा, ना फलेगा, और ना आपके बच्चे अगर बिछड़ जाएंगे आपसे तो किसको खोजेंगे। आप समझिए इस चीज़ को। मेरा निवेदन है आप लोग से कि कृपया ऐसा चीज़ को ना करें।
एमजी शमसुल जी आपके सामने बैठे हैं, पूरा चीज़ आपको पूरा बता दिए कि क्या है।
जी जी। बढ़िया।
अब मैं आपको रिपीट कुछ नहीं बोलूँगी कि आपको खाना है नहीं खाना है क्या करना है, लेकिन ये बिल्कुल सही चीज़ है। ज़िंदगी बहुत ख़राब हो जाती है इसके बाद, तो आप रोक दीजिए, क्योंकि इसमें इतनी बड़ी कोई ताकत नहीं है जो कि आपकी ज़िंदगी से बढ़ के है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम कल नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अगर अच्छा लगे तो ज़रूर अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Take care, bye bye.